धुंधली बड़ी विचित्र थी, उल्टा करना। आत्मदेव ने सोचा अब जैसे तैसे भगवान ने दी निभा लो। सब निभाते जा रहे थे, पर जीवन में एक घटना ऐसी घटी, बालक पुत्र था नहीं। संत से जाके कहा महाराज कोई कृपा करो। संत ने कृपा करके फल दे दिया। फल को लाके उन्होंने धुंधली को दिया कि तू इस फल को खा लेना तो हमारे घर बालक हो जाएगा। दे करके चले गए। अब बैठी बैठी सोच रही है फल खा लूँगी तो इनका क्या, 9 महीना तो हमको कष्ट झेलना पड़ेगा, न कहीं जा पाऊँगी, न रिश्तेदार के यहाँ जा सकती हूँ, न आ सकती हूँ, न मनपसंद खा सकती हूँ। और सबसे बड़ा संकट ये कि बालक होगा तो ननद आएगी, ननद देखभाल के लिए आएगी तो उसको तिजोरी की चाबी देनी पड़ेगी, बढ़िया बढ़िया माल ले जाएगी, ये तो बड़ा झंझट है, हम नहीं खाने वाले। सोच ही रही थी कि उसकी बहन भी वहाँ आ गई, बहन ने भी हाँ में हाँ मिला दी। धुंधली को कहा तू एकदम सही कह रही है, देख तेरे घर पैसा की कमी नहीं, हमारे घर बालकों की कमी नहीं, तो एक्सचेंज कर लेते हैं। हमारे घर में जो बालक है हम तुझे दे देंगे, तू हमको पैसा दे देना, हम किसी को बताएंगे नहीं, कह देंगे धुंधली का बच्चा है। अच्छा जी, पर ये 9 महीने तक कैसे? हम बोले 9 महीने तक गर्भवती महिला जैसा रहे, मैं सबको कह दूंगी कि एक बाबा ने कहा है 9 महीने तक किसी का मुख नहीं देखना। और पति उसको तो पता लगेगा, बोले नहीं उसको ये कह दूंगी बाबा ने कहा है बच्चा अच्छा हिष्ट पुष्ट हो, ज्ञानी हो, इसके लिए पिता को 9 महीने तक तीर्थ यात्रा पे जाना चाहिए। तो उनको वहाँ सेट कर दिया और पूरा प्लानिंग करके दोनों ने मिलके, अब देखो इसका मतलब क्या है, आत्मा आत्मदेव है, धुंधली है बुद्धि, और धुंधली की छोटी बहन है मन। जब मन और बुद्धि आपस में संधि कर लेते हैं ना, एक दूसरे को सहयोग देने लगते हैं, तब फिर ये आत्मा को 84 लाख के चक्कर में यात्रा करने घुमाने भेज देते हैं कि घूम अब 84 के चक्कर में। बुद्धि गलत करती है, मन उसका सहयोग करता है, हाँ तू सही कर रहा है, एकदम बुद्धि तू सही चल रही है, और वो दोनों एक दूसरे से संधि करके हमेशा गलत रास्ता चुनते। धुंधली बुद्धि है, तर्क, जिसकी बुद्धि में तर्क हो वो धुंधली है, हर बात में तर्क। आत्मदेव महाराज को घर से भेज दिया। अब इस फल का क्या करें, फल भी तो है, इस फल को गाय को खिला दो। गाय को फल खिला दिया गया। बहन से बालक हुआ और उस बालक के होने के 3 महीने बाद गाय के गर्भ से भी एक बालक हुआ जिसका नाम गोकर्ण रखा गया। और धुंधली ने अपने बेटे का नाम क्या रखा, धुंधकारी। धुंधकारी और गोकर्ण एक ही घर में बड़े हुए, एक ही परिवार, एक ही संस्कार, लेकिन पूर्व के प्रारब्ध ऐसे कि गोकर्ण महाराज परम भागवत और धुंधकारी परम दैत्य पापी।
इतना पाप करने लगा, इतने शिकायतें घर में आने लगी कि आत्मदेव महाराज बड़े दुखी हो गए। मन में विचार आया, बेटा नहीं था तब लाख गुना अच्छा था, शांति थी, जब से आया इसने जीना हराम कर रखा है, अब क्या करूं, घर छोड़ के जाऊं तो अभी मन में उतना वैराग्य नहीं। तब श्री गोकर्ण महाराज ने अपने पिता के मन में वैराग्य जगाया, उपदेश दिया। देहेस्ति मांस रुधिरे भीमतिं त्यजत्वं जाया श्रुतादिषु सदा ममतां विमुञ्च पश्यानिशं जगदिदं क्षणभंगनिष्ठं वैराग्य राग रसिको भव भक्तिनिष्ठः धर्मं भजस्व सततं त्यज लोक धर्मान् सेवस्य साधु पुरुषान् जहि काम तृष्णाम् अन्यस्य दोष गुण चिंतन मासु मुक्त्वा सेवा कथा रसमहो नितराम पिबत्वम। हे पिताजी, इस संसार का मोह त्याग दो। देहेस्ति मांस रुधिरे, इस शरीर का मोह जिसका किए बैठे हो, ये हड्डी मांस रुधिर चर्म से बना है, इसका मोह त्यागो। लोक धर्म का त्याग करके परम धर्म का आचरण करो और जाओ वन में भगवान का भजन करके भगवान को प्राप्त करो। श्री गोकर्ण महाराज के इस ज्ञान उपदेश को सुन के आत्मदेव वन में गए, भजन किया, भगवत प्राप्ति की। उधर धुंधली भी धुंधकारी से दुखी हो गई, रोज मारना पीटना, घर से धन छीन छीन के ले जाना। धुंधली ने भी जाकर के शरीर का, देह का त्याग कर दिया। और एक दिन आया जब वैश्याओं ने मिलकर के धुंधकारी को मारा और मर के एक बड़ा भयानक दैत्य बना। गोकर्ण महाराज को पता लग गया कि एक दैत्य बना, ब्रह्म राक्षस बना है। उसके उद्धार के लिए 1 2 5 नहीं 100 बार गया में पिंडदान किए, पर कुछ हुआ नहीं, उद्धार हुआ नहीं। तब उसके उद्धार के लिए श्री गोकर्ण महाराज ने अपने गांव में श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन कराया। कथा हुई, पंडाल में सब आए, धुंधकारी भी आया। अब दैत्य है, कहाँ बैठे, खुले में तो बैठ नहीं सकता, तो एक बांस था 7 घाट का, उसमें आके बैठ गया। 7 दिन तक वहां बैठा बैठा कथा सुनता रहा। 7वें दिन पूरा बांस नष्ट हुआ और एक विमान स्वर्ग से, आकाश से उतर के आया। उस विमान में धुंधकारी को बिठाया गया। गोकर्ण महाराज ने भगवान के दूतों से कहा कि ठहरो ठहरो, रुको, एक विमान लेकर के आ गए, कथा सुनने वाले तो यहाँ हजारों थे, विमान अकेले के लिए। तो दूतों ने कहा महाराज देखो, सुनी तो सबने थी, पर जब कथा से उठते ना, जमीन से कथा सुन करके जब उठते हैं तो ऐसे कुर्ता उर्ता पकड़ के थोड़ा झाड़ देते, कोई मिट्टी विट्टी नहीं लग रही। पर महाराज वहाँ कुर्ता झाड़ने में मिट्टी के साथ साथ जो सुना ना वो भी यहीं झाड़ के चले जाते हैं कि यहाँ की बात है, घर तक नहीं जानी चाहिए, नहीं तो हमारे दिल में बैठ गई तो फिर तो खतरा हो जाएगा, इसलिए यहीं छोड़ के जाओ। अरे घर छोड़ो, यहाँ से लेके प्रसाद की लाइन लगती ना वहां तक भी भूल जाते हैं। प्रसाद की लाइन में भी जब लगते हैं वो प्रसाद लेने के लिए, तो फिर यहाँ सुनते हैं भागवत, वहां करते हैं महाभारत। महाराज हाँ देखो, आसान तो नहीं है। जो बातें यहाँ कही जा रही है 100% सब उस बातों को अपना कहने, मैं झूठ नहीं बोल रही, कहने वाला भी नहीं 100% फॉलो कर पाता, आचरण में नहीं ला सकता। लेकिन फर्क क्या है कि हम लोग प्रयास भी नहीं करते, कोशिश भी नहीं करते। हजार बात हमारे मन में बैठ जाए जरूरी नहीं है, लेकिन इस 7 दिन में कोई एक बात तो मन में बैठ सकती है, एक बात तो कोई अच्छी लग सकती है कि हाँ ये तो अब मैं इस कथा को सुनने के बाद जरूर आचरण में लाऊंगा, इसको अपने जीवन में उतारूंगा। बस एक बात पर, एक बीज पकड़ने की देर है, एक बीज ही विशाल वृक्ष बन जाता है। इसलिए मैं ये आशा नहीं रखती, न मैं कभी कहती कथा में कि जो जो यहाँ कहा जा रहा है सब मानो। सब मानना न मानना ये सबकी अपनी अपनी रुचि है, पर ये जरूर सोच के बैठो कि कोई एक बात हमें यहाँ 7 दिन से ऐसी लेनी है, पकड़नी है, जो हमको कथा के बाद भी लगातार हमारे जीवन में रहेगी। ऐसे नहीं 7 दिन बस आए, सुने, मौज लिए और फिर तुम अपने घर हम अपने घर, ये नहीं होना चाहिए। आचरण में और एक कदम और आगे मैं अगर बढ़ के कहूं, अगर किसी कारण से वो एक बात भी नहीं मिल पा रही है तो भी सुनते रहो, सुनते रहो, क्योंकि गोपी कहती है श्रवण मंगलम श्री मदाततम भुवि गृणंति ते भूरिदा जना। तुम आचरण में नहीं भी ला पाओगे तो भी घबराने की जरूरत नहीं। गोपी कहती है भैया भगवान की कथा तो केवल सुनने सुनने भर से ही मंगल हो जाता है, आचरण तो बाद की बात है। राजा परीक्षित को 7 दिन में भगवान की प्राप्ति हो गई, आचरण का तो समय ही नहीं मिला, केवल सुनते सुनते ही भगवान मिल गए। यानी श्रवण भी कम बड़ी भक्ति नहीं है। इसलिए श्रद्धा से, विश्वास से, भाव से बस सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते रहो। एक ही पत्थर पर जब बार बार चोट पड़ेगी तो कभी तो निशान बनेगा।
आज सुन रहे, क्या पता आज सुन करके न बैठे, पर वही चीज जब बार बार सुनेंगे, बार बार वही बातें आएंगी, भैया भजन करो भजन करो, हरिनाम करो, भगवान का नाम लो, तो कभी तो इस मन को भी कभी लज्जा आएगी, ये कहेगा नहीं। इतना कहा जाता है, एक बार तो तू हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे, एक बार तो नाम निकलेगा जिह्वा से।